Hello friends, welcome to our channel Crypto with Vishal. तो गाइज एक अपडेट है बेसिकली जो अभी निकल के आया है थोड़े टाइम पहले ही, एक बार क्विकली बात करते हैं उस बारे में। तो टैक्स से रिलेटेड है यहाँ पे, और Nirmala Sitharaman जी जो है उनका लेटेस्ट स्टेटमेंट जो आया, और आप लोग जानते ही आज के टाइम पे इंडिया में जब जब Crypto की बात होती है और Nirmala Sitharaman जी का कोई भी स्टेटमेंट आता है तो वो एकदम से हॉट टॉपिक बन जाता है यहाँ पे। तो गाइस बेसिकली आईजीएफ समिट हो रहा है बैंगलोर में, तो वहां पे Nirmala Sitharaman जी से कुछ पूछा गया Crypto से रिलेटेड यहाँ पे। तो जो पूछा था, दो चीजें हुई यहाँ पे। एक तो अगर आप देखेंगे जो कॉइन स्विच कुबेर के फाउंडर है आशीष सिंघल, उन्होंने यहाँ पे पूछा, तो उन्होंने बेसिकली ये पूछा कि भाई क्या रेगुलेशंस के बारे में आपका क्या बोलना है, क्या चल रहा है इंडिया के अंदर। तो इसमें दो क्वेश्चन है बेसिकली। पहला क्वेश्चन तो था रेगुलेशन से रिलेटेड, उनसे पूछा गया कि आप क्या देख रही हैं रेगुलेशन में कि क्या हो सकता है। तो उन्होंने बोला कि यार देखो हम लोग कंसल्टेशन कर रहे हैं अभी, और कंसल्टेशन में जो भी रिजल्ट निकलेगा हम लोग डिस्कस कर दें उस बारे में। जब भी हमें रिजल्ट मिलेगा पूरी कंसल्टेशन के बाद, उसके बाद हम लोग डिसाइड करेंगे कि हमें रेगुलेट करना है या बैन करना है। ये दोनों चीजें उन्होंने बोली है यहाँ पे। तो एक तो पहला अपडेट ये था। दूसरा बहुत इंटरेस्टिंग चीज थी, जो वहां पे होस्ट थी उन्होंने उनको पूछा कि Nirmala Sitharaman जी को क्या लगता है कि इंडिया में Crypto का क्या फ्यूचर है। तो वहां पे उन्होंने बोला है कि मुझे ये पता है कि लोगों को जो इंडियन जो इंडियंस हैं उनको लगता है कि Crypto का बहुत अच्छा फ्यूचर है, और मेरा उस वो लोग सोचते हैं कि Crypto का बहुत अच्छा फ्यूचर है, इसलिए मेरा जो मेरा इंटरेस्ट है वो उसके उनके रेवेन्यू में है, मतलब मेरा जो इंटरेस्ट है वो टैक्स में है। तो उन्होंने देखिए यहाँ पे अगर समझें, मजाक में बोला या उन्होंने जैसे भी बोला, तो यहाँ पे अगर ये बात का मतलब निकाले तो ये समझ में आता है कि उनका बोलना है कि भैया मेरे को मतलब नहीं है कि Crypto का फ्यूचर क्या है, मुझे सिर्फ एक बात से मतलब है और वो ये है कि इंडिया में लोग Crypto में इन्वेस्ट कर रहे हैं और मेरे को वहां से टैक्स लेना है उनसे, दैट्स इट. इसके अलावा मुझे यहाँ पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता। तो एक बार फिर से उनके ये स्टेटमेंट से, दोनों चीजों से एक चीज फिर से सामने आ गई है कि भैया क्या करने वाले हो, बैन करने वाले हो कि रेगुलेट करने वाले हो। आप लोग जानते ही हैं टैक्स को लेके बहुत सारा घमासान जो है मचा हुआ है, और एक अप्रैल से बात भी हो रही है कि वो सब चीजें स्टार्ट हो जाएंगी। थर्टी परसेंट का टैक्स की बात हो रही है, टीडीएस की बात हो रही है, और अगर हम देखें ये चीज़ें एक बार अप्लाई हो जाती हैं तो कहीं ना कहीं इंडिया में अगर आप Crypto को लेके बात करें तो थोड़ा पैनिक जो है यहाँ पे लोगों के लिए मच सकता है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो शॉर्ट टर्म में फटाफट ट्रेड करना चाहते हैं। टीडीएस भी देखना पड़ेगा किस हिसाब से चलता है, पर अभी भी जितनी चीज़ें हैं उस पर हंड्रेड परसेंट ये नहीं है कि वो चीज़ अप्लाई हो गई हैं, लग रही हैं। एक बार फाइनली चीज़ें आए उसके बाद हमें सब कुछ समझ में आएगा। इसी के अलावा पार्लियामेंट में भी डिस्कशन होने वाला है, वो भी जब एक बार स्टार्ट होगा तो हम लोग उससे पहले एक बार अगेन डिस्कस करेंगे क्या क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं यहाँ पे और क्या क्या हम लोग फिलहाल कर सकते हैं। तो ये था गाइस अपडेट। काफ़ी सारे लोगों के क्वेश्चन आ रहे थे कि मेरा क्या ओपिनियन है इस बारे में जो डिस्कस हुआ है। तो गाइस ओपिनियन तो फिलहाल यही है कि जब भी गवर्नमेंट ऑफिशियल्स की तरफ से जब तक कुछ पता नहीं चलेगा तब तक आ, सामने चीज़ें नहीं आएंगी। लेकिन हाँ, एक चीज़ जो मैं शुरू से जिस चीज़ के बारे में क्लियर हूँ वो ये है कि बैन तो नहीं लगेगा, टैक्स भी जहां तक मुझे लगता है थर्टी परसेंट के बारे में बात हो रही है, वो भी कहीं ना कहीं मैनेज होगा, उसको भी कहीं ना कहीं सॉर्ट किया जाएगा। थर्टी परसेंट टैक्स पर्सनली मुझे नहीं लगता, इशू बहुत सारे हैं उसमें, पर इंपॉर्टेंट जो चीज़ें हैं वो है। एक ऑफसेट का भी इशू था, पर वो सब चीज़ों को भी इग्नोर करते हैं। फिलहाल कंसंट्रेशन इस बारे में है कि यार जो मेन चीज़ है टीडीएस को हटाया जाए और जो थर्टी परसेंट का टैक्स है उसको कम किया जाए। तो एक बार जब भी इसके अलावा अपडेट आएंगी ऑफिशियली कि गवर्नमेंट क्या करने वाली है, तो मैं कोशिश करूंगा फटाफट अपडेट जो है आपके सामने यहाँ पे लेके आ सकूं। आपका क्या ओपिनियन है, आपका क्या मानना है टैक्स के बारे में, आप लोग क्या कर रहे हैं, एक बार जरूर कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो ये था गाइस क्विक अपडेट जो Nirmala Sitharaman जी ने बोला है Crypto के बारे में। तो वीडियो फ्रेंड्स पसंद आया इसको लाइक और शेयर जरूर करेगा। चैनल में अगर आप नए हैं, फर्स्ट टाइम मेरा वीडियो देख रहे हैं, जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। Thank you friends.